स्मृति नगर गृह निर्माण सहकारी संस्था के लगातार चौथी बार अध्यक्ष बने राजीव चौबे ने अपनी जीत का श्रेय क्षेत्र की जनता को दिया है। उन्होंने कहा कि स्मृति नगर की जनता ने जो उन पर भरोसा किया है, इस पर वे खरा उतरने की पूरी कोशिश करेंगे। ग्रैंड एशियन न्यूज की ब्यूरो चीफ शाहीन खान से चर्चा करते हुए कहा कि क्षेत्र में अधूरे रुके विकास कार्यों को पूरा कराना उनकी प्राथमिकताओं में से शामिल होगा।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं ग्रैंड एशियन न्यूज़ और मैं हूं शाहीन खान। इस वक्त मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो कि कोई परिचय की मोहताज नहीं है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ राजीव चौबे जी की, जो कि स्मृति नगर गृह निर्माण मंडल के चौथी बार अध्यक्ष चुनकर आए हैं। इन्होंने अपना बीता कार्यकाल काफ़ी अच्छा बिताया है और नए कार्यकाल को लेकर जो कि अभी ये विजयी हुए हैं, तो हम इनके निवास स्थान पहुंचे और सोचा कि थोड़ी चर्चा इनके कार्यकाल को और चुनाव को लेकर की जाए। तो सर, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you ji.
Sir, मैं जानना चाहूँगी स्मृति नगर सोसाइटी के चुनाव में आपकी लगातार चौथी बार जीत है, अपनी इस जीत का श्रेय आप किसे देते हैं?
पूरी तरह से 500 परसेंट स्मृति नगर के सदस्यों को, यहाँ की जनता को, जिन्होंने इतना विश्वास दिखाया मुझ पर। इस संस्था का इतिहास रहा है कि लगातार दो बार निर्वाचित होकर कोई नहीं आया, तो ऐसी स्थिति में लगातार चौथी बार मुझे जनादेश देना, ये सारा श्रेय जो है यहाँ के सदस्यों को, यहाँ की स्मृति नगर के रहवासियों को जाता है।
सर, आगामी भविष्य को लेकर क्या योजनाएं क्या क्या है और उनमें से प्राथमिकता किस किस को देते हैं आप?
देखिए, भविष्य को लेकर यह है कि नगर निगम और संस्था के मध्य जितने भी जो समस्याएं हैं उनको निराकृत करना है। मुख्य बात तो यह है कि यहाँ की जो सड़कें रह गई थी, सीमेंटीकरण का बजट मैं लेके आया था डॉक्टर रमन सिंह के कार्यकाल में चार करोड़ बीस लाख रुपए की राशि स्मृति नगर की सड़कों के सीमेंटीकरण के लिए आई थी, जिसमें से अस्सी लाख की राशि शेष रह गई थी और कुछ सड़कें शेष रह गई हैं। उन सड़कों का सीमेंटीकरण करवाना, सीवरेज लाइन स्मृति नगर में जब डली तब वो नब्बे के दशक में, उस समय संस्था की स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, तो नॉर्मली जो चार इंची लाइनें घरों के अंदर डलती है वो स्मृति नगर के बाहरी सड़कों में पूरी जो लाइन डली है सीवरेज लाइन, वो चार इंची लाइन है, तो उसको अपग्रेड करना है, उसके लिए मैं प्रयासरत हूँ और ये मेरी सबसे बड़ी प्राथमिकता है। माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी से मैंने निवेदन किया था और एक पत्र लिखा था, व्यक्तिगत रूप से मुलाकात की थी, और ये मेरे लिए बड़े हर्ष का विषय है कि उन्होंने सहानुभूतिपूर्वक इस पर विचार किया। तत्काल पत्र नगर निगम भिलाई को उनके कार्यालय से आ गया, जिस पर अभी नगर निगम भिलाई जो है वो प्रोजेक्ट तैयार कर रहा है और उसके बाद वो शासन को भेजा जाएगा। तो उस राशि को स्वीकृत करवाना राज्य शासन से और स्मृति नगर के सीवरेज को अपग्रेड कराना, यहाँ की सड़कों को जो शेष बची सड़कें उनका सीमेंटीकरण कराना, उसके बाद जो है जो अन्य प्राथमिकताएं हैं जैसे उद्यानों का सौंदर्यीकरण, वो संस्था अपने आ, साधन से और जो हो सके मदद लेकर नगर निगम से करेगी। उसके अलावा और जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, एक बहुत मल्टीपर्पज़ हॉल की बहुत बड़ी आवश्यकता हमको है। तो जो हमारा पुराना कम्युनिटी हॉल है लगभग जर्जर हो चुका है, उसको तोड़कर उसकी जगह एक नया सर्व सुविधा युक्त तीन बैडमिंटन कोर्ट के साथ एक मल्टीपर्पज़ हॉल, जो मैरिज हॉल भी हो, तीन बैडमिंटन कोर्ट भी हो, उसमें जिम भी हो, महिलाओं के लिए अलग स्थान हो, ऐसी, ऐसे भवन का निर्माण करना, ये मेरी प्राथमिकताओं में है।
नगर निगम की आपने अभी बात की है तो हम नगर निगम से जुड़ा एक प्रश्न आपसे करना चाहेंगे कि नगर निगम और स्मृति नगर जो मंडल है इसके बीच काफ़ी विवाद की स्थिति देखी जाती है, अक्सर देखा भी जाता है, विवादों में रहता है। उनके विवाद को लेकर और खासकर अगर विवाद हैं तो उसके निराकरण के लिए आप क्या-क्या पहल करेंगे?
देखिए, विवाद ऐसा कहिएगा तो बहुत ज़्यादा नहीं है। कुछ क्या होता है कि जब लोकतांत्रिक व्यवस्था से चुने हुए जनप्रतिनिधि के पास कोई फाइल जाती है, उनका नज़रिया जो एकदम अलग होता है और जो शासकीय अधिकारी होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स, उनके सोच का नज़रिया एकदम अलग होता है। इस नज़रिए के फ़र्क में हम पिस जाते हैं। विवाद कहिएगा तो कुछ भी नहीं है। एक सीधी सी बात यह है, हमारा संविधान भी हमको समता का अधिकार देता है और वो समता का अधिकार यह है कि अगर शासन के किसी योजना का लाभ किसी एक वर्ग को ज़्यादा मिल रहा है और किसी एक वर्ग को कम मिल रहा है, तो निश्चित रूप से वो संविधान द्वारा प्रदत्त समता के अधिकार का वो उल्लंघन है। स्मृति नगर और नगर निगम के बीच में जो मोटे मोटे जो मूल विवाद हैं वो इस तरह के हैं। यहाँ साफ सफाई का काम नगर निगम नहीं करता, संस्था करती है। प्रॉपर्टी टैक्स निगम लेता है, बेशक पूरे शहर से लेता है, ले हमको कोई आपत्ति नहीं है। यूजर चार्ज, यूजर चार्ज जो है वो मूलतः साफ सफाई के लिए है, वो नगर निगम वसूल करता है। ये हमारा ही कहना ये कि नगर निगम यूजर चार्ज लेना बंद करे या फिर वो सुविधा नगर निगम दे दे और यूजर चार्ज वो ले। अभी दिक्कत ये होती है कि हम अपने सदस्यों से जो है मेंटेनेंस चार्ज लेते हैं, उस राशि से हम घरों से कचरा उठाना, स्ट्रीट लाइट है, सीवरेज का मेंटेनेंस है, पार्क उद्यानों का मेंटेनेंस है, सड़कें बना, सारा कुछ मेंटेनेंस उस डेढ़ सौ रुपये प्रति माह की राशि पे करते हैं और नगर निगम अलग यूजर चार्ज ले रहा है। एक ये, दूसरा ये कि पानी, पानी का लेकर एक बहुत बड़ा इशू है। नगर निगम पूरे भिलाई शहर में दो सौ रुपये प्रति कनेक्शन प्रति माह की दर पर पानी घर तक पहुंचा कर देता है हितग्राही के। यदि पूरे भिलाई में दो सौ रुपये प्रति कनेक्शन प्रति माह वो ले रहा है और घर तक पानी पहुंचा रहा है, तो निश्चित रूप से स्मृति नगर में भी वही यही होना चाहिए। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ पाइपलाइन पहले से बिछी हुई थी, हमारी ऑलरेडी पानी की टंकी थी और एक नीचे सम्प बना हुआ था हमारी पाइपलाइन, तो उस लाइन को यूज़ करते हुए नगर निगम ने समझौता कर लिया। तत्कालीन ऑफिसर इंचार्ज यहाँ स्मृति नगर में बैठे हुए थे कि यहाँ पर निर्वाचित संचालक मंडल नहीं था, उसके अभाव में वो अनुबंध हुआ। उस अनुबंध में उन्होंने उसी दर पे कर लिया, पानी लाके हमारे सम्प में छोड़ दिया जाता है, वो भी आधा अधूरा पानी। अभी हमको पाँच से छः बोरवेल का पानी भी यूज़ करना पड़ता है, चौबीस घंटा हमारे बोर चलते हैं और पानी जो है सम्प में निगम छोड़ देता है।
पानी को डिस्ट्रीब्यूट करने का और वो जो और जो पंप चलते हैं उनका खर्चा और चार आदमी जो जल वितरण में लगे हुए हैं उनकी सैलरी और बिजली का बिल और सब कुछ और पानी का पाइपलाइन का जो मेंटेनेंस है, ये सब मिला के जो संस्था का खर्चा है वो सौ रुपये प्रति माह प्रति कनेक्शन आता है। तो नगर निगम के लिए मैं अपने सदस्यों से तो दो सौ रुपये प्रति कनेक्शन प्रति माह लेता हूँ, सौ रुपये मैं यही व्यय कर दे रहा हूँ। तो हमारा ये है कि हमने नगर निगम से कई बार कहा कि या तो इस व्यय को वो करें, हितग्राही के घर तक पानी पहुंचाए और दो सौ रुपये उनसे ले लें, या फिर वो सौ रुपये कम करके हम उनको पैसे देंगे। जब नगर निगम नहीं माना तो आप जो निराकरण की बात कर रही थी, जो प्रयास संस्था द्वारा किए गए यूज़र चार्ज को लेकर और जलकर को लेकर, हमने माननीय उच्च न्यायालय में अलग अलग दो रिट लगा के रखी हुई है संस्था की तरफ से। निश्चित रूप से उसमें फैसला हमारे हक में होगा, क्योंकि सौ रुपये यदि मैं व्यय कर रहा हूँ तो वो पैसा आएगा कहाँ से? ये सीधी सी बात है, इतना ही है नगर नगर निगम से। भाई हमारा कहना है ये या तो आप वो यूज़र चार्ज छोड़िए या आप सफाई आप कर लीजिए।
आप लगातार चौथी बार जीत कर आए हैं, अपनी कुछ चुनिंदा उपलब्धियों को बताएँ और इन पंद्रह वर्षों की जो कार्यकाल की उपलब्धियाँ थी उनको हम बताएँ।
देखिए, उपलब्धियाँ मेरी नहीं, उपलब्धियाँ तो स्मृति नगर की है। मैं मैं में तो मेरा विश्वास नहीं है, मैं अपनी बात कभी नहीं करता। ये हमारे स्मृति नगर के 1200 सदस्यों की उपलब्धियाँ हैं। पिछले 15 वर्ष में चार करोड़ की लागत से सीसी सड़कों का निर्माण हुआ। उसके पहले 2010 में सारी सारी सड़कों का डामरीकरण हुआ था। स्मृति नगर के जितने भी उद्यान आज आप देखती हैं फेंसिंग वाले, वो सारे खुले मैदान थे। उद्यान के लिए जगह सुरक्षित थी, हालांकि जगह का नुकसान नहीं हुआ था, वो सारे खुले मैदान थे। उन मैदानों को फेंसिंग करके उसमें झूले लगवाकर, उसमें पेड़ पौधे लगाकर उनको उद्यानों का स्वरूप दिया गया, वॉकवे बनाया गया। स्मृति नगर का जो तालाब है, हालांकि वो नगर निगम की संपत्ति है, संस्था की नहीं है, लेकिन पूरा पूरा स्मृति नगर के बीच में आता है। इसका रख रखाव जो है वो भी हम करते हैं। तो इस तालाब का गहरीकरण करवाया गया, इसके चारों तरफ पाथवे बनाया, उसको फेंसिंग से घेरा गया, लाइटें लगवाई गई, बास्केटबॉल कोर्ट का निर्माण हुआ, इंडोर हॉल में हमारे बैडमिंटन की कोचिंग चालू हुई, जिम्नास्टिक की कोचिंग मैंने चालू करवाई और टेनिस का पहला कोर्ट पटरी के इस पार लॉन टेनिस का कोर्ट हमारे यहाँ बना। मेरा मानना यह था कि 2007 में जब मैंने संस्था का पद, अध्यक्ष पद का पदभार ग्रहण किया, तो मेरा मानना यह था कि संस्था का काम वहीं तक सीमित नहीं होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर तक। अधोसंरचना का काम जो होता है ना कि सड़कें बना दी, नाली बना दी, ये कर दिया, ये यहाँ तक सीमित ना होना चाहिए। स्मृति नगर को एक परिवार के रूप में बांध के रखने का दायित्व भी संस्था के संचालक मंडल और उसके अध्यक्ष का होता है। तो मैंने इस पूरे स्मृति नगर को एक परिवार के रूप में बांधने के लिए अन्य गतिविधियों पे भी बहुत ज़्यादा फोकस किया। व्यक्तित्व का पूर्ण विकास एक छोटे से बच्चे से लेके महिलाओं से लेके और बुजुर्गों से लेके हर आयु वर्ग के लोगों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर के अतिरिक्त, अधोसंरचना के अतिरिक्त इनके लिए कुछ किया जाए। तो इस दिशा में हमने सबसे पहले समर कैंप लगाना चालू किया। बीएसपी को छोड़ के आप देखिए सबसे बड़ा समर कैंप निजी तौर पर अगर लगता है तो स्मृति नगर में निःशुल्क समर कैंप लगता है। उसमें आठ से दस खेल और अन्य विधाओं की जो निःशुल्क कोचिंग डेढ़ में दो महीने जो गर्मियों की छुट्टी रहती है बच्चों को दी जाती है। Dance, drama, sports, drawing, painting, personality development, spoken English, ऐसी सारी संगीत, ये सारे प्रशिक्षण हम देते हैं। तो एक उसको चालू किया, बास्केटबॉल कोर्ट का निर्माण कराया। मेरी सोच सबसे पहले ये थी कि बचपन हमारा सारा भिलाई में बीता है, टाउनशिप में, तो ऐसा कोई खेल नहीं है जो हमने ना खेला हो। गिल्ली डंडा से लेके लंगड़ी बिल्लस और झाड़ बंदर और गोबर डंडा और क्रिकेट और हॉकी और फुटबॉल, सारे खेल खेलते थे टाउनशिप के बच्चे। अचानक जो युग परिवर्तन हुआ, ये इलेक्ट्रॉनिक युग आया और उसके बाद जो बच्चे कंप्यूटर और मोबाइल गेम की तरफ जो है वो झुकने लगे, वो मेरे लिए चिंता का विषय था। मैं चाहता था कि बच्चे शाम का समय खेल में बिताएं। तो सबसे पहले बास्केटबॉल कोर्ट का निर्माण हुआ, बास्केटबॉल का राष्ट्रीय स्तर का कोर्ट बना। आज पिछले बारह पंद्रह सालों में मेरे यहाँ के डेढ़ सौ से ज़्यादा बच्चे राष्ट्रीय स्तर पर खेल चुके हैं स्मृति नगर के। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है संस्था की। जिम्नास्टिक की कोचिंग हमने चालू करवाई, जिम्नास्टिक में भी आज हमारे पचास से ज़्यादा बच्चे नेशनल खेल चुके हैं। बैडमिंटन की कोचिंग चालू करवाई। तो खेलों की तरफ पूरा ध्यान दिया। महिला समाज के लिए एक पुराना हमारा जो हॉल है, उस हॉल के ऊपर एक बड़ा गंदा सा सीढ़ी चढ़ने के बाद गंदी सी जगह, उनको एक छोटा सा हॉल था जिसमें उनकी गतिविधियां चलती थी, तो उनके लिए एयर कंडीशन हॉल दिया, उनकी व्यवस्था करवाई। तो एक कंप्लीट पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो सके लोगों का, इस भी चीज़ का ध्यान रखा हमने।
सर, जैसे आपका कार्यकाल उपलब्धियों भरा रहा, उतने विवादों में भी आपका भी देखे गए। अक्सर कर आपकी सदस्यता को लेकर हो या फिर भूखंड में अतिक्रमण से जुड़ा हो, ऐसे कई सारे विवादों में आप लगातार घिरे रहे सर।
देखिए, विवाद का तो ऐसा है कि स्मृति नगर जो है वो प्रदेश की सबसे बड़ी गृह निर्माण सहकारी संस्था है, छत्तीसगढ़ की नहीं, अविभाजित मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी गृह निर्माण सहकारी संस्था उन्नीस सौ अस्सी में बनी थी। सारे पढ़े लिखे और जागरूक लोग हैं और हाइपर एक्टिव लोग भी हैं हमारे यहाँ। तो क्या होता है, जो चुनाव हारता है यहाँ का सदस्य, वो मैंने देखा है कि चुनिंदा लोग हैं, ऐसा नहीं अगर सारे लोगों को परेशानी होती तो एक बार के बाद दोबारा चुना जाना मेरा संभव नहीं था। यदि विवाद के आधार में कोई भी सत्यता होती, इन सारे विवादों के आधार में कोई भी सच्चाई होती, तो मेरा दोबारा चुना जाना संभव नहीं था कि सारे पढ़े लिखे लोग हैं, ना तो इनको आप बरगला के वोट ले सकते हैं, ना इनको आप पैसा दे के यानी किसी प्रकार के प्रलोभन से आप इनसे वोट ले सकते हैं, ना इनको डरा धमका के आप वोट ले सकते हैं। तो सीधी सी बात, जिस प्रकार के बुद्धिजीवी वर्ग स्मृति नगर में रहता है और एक के बाद एक लगातार मुझे चुन रहा है, तो इससे ये तो साफ जाहिर है कि जो भी आरोप लगे हैं वो बेबुनियाद है। अब आरोप जिनकी बात आप कर रही हैं, एक तो सदस्यता को देखिए, आप जिस जगह में बैठे हुए हैं ये स्मृति गृह निर्माण सहकारी संस्था से के अंतर्गत आता है, ये भूखंड है, इस भूखंड का मैं मालिक हूँ, इसकी रजिस्ट्री है और ये लेआउट का हिस्सा है टाउन एंड कंट्री प्लानिंग के। तो यदि किसी भी गृह निर्माण सहकारी संस्था के लिए सदस्यता की प्राथमिक आवश्यकता जो है और प्राथमिक अनिवार्यता जो है वो है कि उस संस्था में व्यक्ति का भूखंड होगा तब वो सदस्य होगा। मेरे पास भूखंड है, इसको कोई नहीं झुठला सकता। अब विवाद अगर खड़ा करना है तो कुछ भी करना है। वास्तविकता यह है कि अध्यक्ष बनने से पूर्व उस समय तत्कालीन अध्यक्ष प्रमोद उपाध्याय जी थे, तब संस्था से मैंने एक भूखंड क्रय किया था। वो सड़क नंबर 22 में था, इस दक्षिणी छोर में स्मृति नगर के शहनाई मैरिज पैलेस के सामने। कालांतर में वो भूखंड मैंने बेचा और ये भूखंड जो है वो क्रय किया, लेकिन संस्था से नहीं क्रय किया। ये भूखंड मैंने रीसेल में सुदीप अग्रवाल नाम के सदस्य से लिया। इसकी हस्तांतर इसका जो हस्तांतरण शुल्क होता है बाकायदा वो संस्था में मैंने पटाया और उसके बाद ये भूखंड मैंने ले लिया। तो जिस दिन मैंने वो वाला भूखंड छोड़ा उसी दिन ये वाला भूखंड ले लिया। एक ही दिन जब दोनों ट्रांसफर हुए तो मेंबरशिप खत्म होने का प्रश्न ही नहीं उठता। तो उस मेंबरशिप को लेकर अगर इनकी बात में दम होता तो आज से पाँच साल पहले इन्होंने इसके खिलाफ एक याचिका लगाई थी जो एसडीएम दुर्ग ने सुनी, खारिज हो गई। उसके बाद इन्होंने अपील की संयुक्त पंजीयक के न्यायालय में, उसने वहाँ भी इनकी याचिका खारिज हो गई। अभी जानकारी में आई है फिर से इन्होंने एक याचिका लगाई है। यदि इनकी बातों में सत्यता होगी, यदि आधार होगा तो निश्चित रूप से मेरी सदस्यता समाप्त हो जाएगी। लेकिन गलत
सर, बीच में बोलना चाहूँगी, अधिकारों के हनन करने का भी आरोप लग, लगता रहा है आप पर।
अधिकारों का हनन तो मेरी समझ से बाहर है। देखिए, आरोप इस प्रकार के लगते हैं कि आ, कुछ लोगों की मैंने सदस्यता समाप्त कर दी, ये कर दी, ये कर दी। तो इस बारे में बड़ा मतलब एक विधि का ज्ञान अगर व्यक्ति को नहीं है तो कुछ भी कह ले, कुछ भी आरोप लगा ले, और जिसको विधि का ज्ञान नहीं है वो कुछ भी समझ ले और मान ले। जो आदमी थोड़ा बहुत भी कानून को जानता होगा, समझता होगा, किसी भी Chhattisgarh cooperative society act, Chhattisgarh सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 से हमारी संस्था जो है वो संचालित होती है उसके अधीन। उस एक्ट में जो प्रावधान दिए गए हैं, जो नियम है, उससे बाहर जाके काम करने का किसी को अधिकार नहीं होता। तो उस एक्ट में ऐसा कोई प्रावधान ही नहीं है कि कोई अध्यक्ष किसी भी व्यक्ति की सदस्यता समाप्त कर सके। आम सभा को, संचालक मंडल को अधिकार दिया गया है और यदि व्यक्ति उस छत्तीसगढ़ सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 की धारा 19 सी के प्रावधानों के तहत तीन या चार बिंदु दिए गए हैं, जिसके तहत उस, उन बिंदुओं के आधार पर व्यक्ति कोई काम कर रहा है जिससे संस्था की साख को क्षति पहुँच रही है, संस्था के काम के समकक्ष वो काम कर रहा है और उनसे प्रतिस्पर्धा कर रहा है, या संस्था के साथ वो झूठ बोलता है या ऐसा कुछ काम करता है जिससे वो होता है, तो उस कारण उसकी सदस्यता समाप्त की जाती है। ऐसी गतिविधियों के कारण कुछ सदस्यों की सदस्यता समाप्त हुई है, तो उसमें सीधा सीधा ये आरोप लगाना कि मैंने कर दिया ये गलत है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कोई व्यक्ति संस्था की छवि का ख्याल किए बिना पूर्वाग्रह से ग्रस्त होकर सिर्फ मुझे नीचा दिखाने के लिए खुलेआम प्रेस कॉन्फ्रेंस लेता है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में झूठे आरोप लगाता है, जिससे संस्था की छवि धूमिल होती है, तो संचालक मंडल निर्णय लेता है कि ऐसे व्यक्ति की सदस्यता समाप्त कर देनी चाहिए। उसकी सदस्यता समाप्त करने के बाद वो न्यायालय जाता है, न्यायालय भी इस चीज़ को पाता है कि इस व्यक्ति के जो पर जो आरोप लगाए गए और इसने जो इनके ऊपर जो कार्रवाई की गई वो सही है, इसलिए उनको वहाँ से रिलीफ नहीं मिलता, उनकी याचिका खारिज हो जाती है। ऐसे में यह कह लेना गलत है कि मैं अपने विरोधियों को ख़त्म कर देता हूँ या उनकी सदस्यता समाप्त कर देता हूँ। मैं राजीव चौबे कहीं है ही नहीं, क्योंकि अधिकारी व्यक्ति का नहीं है, संचालक मंडल का अधिकार है और संस्था की छवि की बात है।
सर, अंत में एक सवाल पूछना चाहूँगी, आप सहकारिता से जुड़े हैं और एक कुशल राजनीतिज्ञ भी हैं, आने वाले दिनों में क्या योजनाएँ हैं राजनीति से जुड़ी?
देखिए, वास्तविकता के धरातल पे कहूँगा कि आज की डेट में मैं किसी राजनीतिक दल का सदस्य नहीं हूँ। दो हज़ार इक्कीस के जो नगर निगम के चुनाव हुए उसमें निर्दलीय प्रत्याशी होने की वजह से भारतीय जनता पार्टी से मेरी सदस्यता समाप्त की गई थी और मैंने फिर अपनी गलती को स्वीकारते हुए भारतीय जनता पार्टी जिला अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष को आवेदन दे के रखा हुआ है कि मेरी सदस्यता यदि बहाल कर दी जाए। मुझे अपनी गलती का एहसास है, जो मैंने किया वो नहीं होना चाहिए था, जिस भी परिस्थिति जिस भी कारण से हुआ। तो भविष्य में अगर यदि मेरी सदस्यता बहाल कर दी जाती है तो जो पार्टी की रीति नीति होगी, जो पार्टी के कार्यक्रम होंगे, उनके लिए काम करूँगा मैं पार्टी के लिए, भारतीय जनता। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अलावा और कहीं नहीं जा रहा हूँ। ये तय बात है कि अन्य राजनीतिक दलों ने मुझसे संपर्क साधा था और नगर निगम चुनाव के पहले खुला प्रस्ताव था मेरे लिए, पार्षद की टिकट दूसरे राजनीतिक दल मुझे देने के लिए तैयार थे, लेकिन मानसिकता वो नहीं है, इस कारण मैं नहीं गया। तो जिस दिन मेरी सदस्यता आज नहीं तो कल, जिस दिन मेरी सदस्यता समाप्त होगी, मुझे बहाल होगी मेरी सदस्यता, मैं काम करूँगा तो भारतीय जनता पार्टी के लिए करूँगा।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमको अपना कीमती वक्त दिया और कुछ ऐसे सवाल जिसका जवाब सभी जानना चाहते थे उसके जवाब बेबाकी से दिए।
धन्यवाद।
तो ये थे चौथी बार जीत कराए स्मृति नगर गृह निर्माण मंडल के अध्यक्ष राजीव चौबे जी। उन्होंने ऐसे कई अनसुलझे सवाल जो कि लोगों की जुबां पर हैं, उनके जवाब बड़े ही बेबाकी से दिए और लोगों के भ्रमों को दूर कर दिया जो इन दिनों विवादों की स्थिति में रहते हैं। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए संतोष शर्मा के साथ मैं शाहीन खान।